2024 के चुनाव का बिगुल बज चुका है और चौथे फेज में इटावा सीट पर मतदान है। कुछ ही दिन शेष बचे हैं, जनता के बीच में पहुंचे और जानने का प्रयास करेंगे कि आगे 2024 के चुनाव में जनता का मूड क्या है। इटावा सीट पर माहौल क्या है, पहले ये बताइए आप।
बहुत बढ़िया माहौल है और बहुत गजब का चल रहा है चुनाव और जनता की आवाज़ मोदी है।
आप बताइए, नाम क्या है आपका?
मेरा नाम चंद्रप्रकाश त्रिपाठी, विकास कॉलोनी भाग 3, इटावा।
2019 में सांसद बने रामशंकर कठेरिया, कितना काम कराया, आप लोग संतुष्ट हैं नहीं है?
हम पूर्ण रूप से संतुष्ट हैं कठेरिया जी के कामों से।
अब क्या मत है आप लोगों के?
हम लोग सब मिलकर के भाजपा को ही जिताएंगे।
आप बताइए।
रामशंकर कठेरिया 2 लाख मतों से यहाँ से जीत रहे हैं और इनकी भारी जीत होगी। इन्होंने बहुत काम कराया है और जब भी जब बोलते हैं तो ऐसा मालूम पड़ता है कोई तेजस्वी व्यक्ति बोल रहा है। इसके सामने जो आता है अधिकारी कर्मचारी अगर भ्रष्ट है तो अपने आप नाचने लगता है। लिहाजा रामशंकर कठेरिया को ही पुनः चुना जाए। रामशंकर कठेरिया बहुत अच्छे प्रत्याशी हैं, इनका विशेष ध्यान रखा जाए। एक एक वोट घर से निकाल निकाल करके और बटन दबा करके कमल के फूल में इन्हीं को जिताया जाए। रामशंकर कठेरिया जिंदाबाद।
आप बताइए बाबा, क्या नाम है आपका?
ओम प्रकाश।
सांसद बने 2019 में रामशंकर कठेरिया, काम पूरा किए नहीं किए नहीं क्या आप लोगों ने?
नहीं, काम पूरा किया, अच्छा काम कर रहे हैं, विश्वसनीय आदमी है, अच्छा काम करना चाहिए और उन्हीं को जिताना चाहिए।
अच्छा, आप बताइए, माहौल क्या है इस बार?
हाँ सही, अच्छा माहौल है। रामशंकर कठेरिया
कौन टक्कर में, सपा या भाजपा?
यही दोनों है। अब देखो यही भाजपा ही आगे निकल रही है।
आप लोग संतुष्ट हैं कठेरिया से नहीं है?
हाँ, संतुष्ट है।
आप बताइए।
हाँ जी, मैं संतुष्ट हूँ। तो मैं तो रामशंकर कठेरिया, मैं तो कमल को वोट ही भाजपा को ही जिताऊंगा।
अच्छा, सपा ने जितेंद्र दोहरे को उतारा है नहीं?
हाँ जी। नहीं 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 नहीं।
बताइए क्या माहौल है इस बार चुनाव में?
इसमें बीजेपी का माहौल है, बीजेपी की सरकार बनेगी, अच्छा काम कर रही है। और।
बताइए, आप बताइए,
रामशंकर कठेरिया जी 2 लाख वोटों से विजयी होंगे जनपद इटावा से।
ऐसी वजह क्या है?
इसकी बजाय उन्होंने विकास काफ़ी ज़्यादा किया है। वो तो सपा वालों तो एकदम सफाई से काम करते हैं और उधर।
खान साहब आप बताइए क्या माहौल है?
बढ़िया माहौल है और सफाई को नहीं देना चाहिए वोट, हमेशा कमल में ही रहे और बढ़िया वोट मिलेगा, अल्लाह ने चाही फतेह होगी।
अच्छा अच्छा, आप लोग प्रसन्न है उनसे?
प्रसन्न है, गरीबों को पेट भर रहा है खूब,
अच्छा, क्या क्या लाभ मिल रहा है सरकार में?
गल्ला खूब मिल रहा है, चना खाओ, बेजर खाओ, गेहूं खाओ, सब चीज़ मिल रही है खान को।
अच्छा, सुकून है कि नहीं?
बहुत सुकून है, गुंडागिरी बंद है, ये बंद है बिल्कुल।
बंद है। अच्छा, आप बताइए।
हाँ, बढ़िया है,
हाँ, कितना काम हुआ है?
बहुत अच्छा काम हुआ है,
हाँ, क्या मुद्दे इस बार आपके?
बढ़िया है, बीजेपी को जिताना है।
आप भैया आप बताइए,
जी सर जी, सब बढ़िया माहौल चल रहा है इस समय।
युवाओं के लिए कितना काम हुआ है?
युवाओं के लिए सारे काम हो रहे हैं, जो करना चाहता है उसके लिए काम है, जो नहीं करना चाहता है वो बैठ के यही बोलेगा कि भैया रोजगार नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। आपको अगर एक मैं डाटा बताना चाहूँ तो 2014 से पहले अपने देश में 350 स्टार्टअप थे केवल। आज 127,000 स्टार्टअप हैं अपने देश में, जिसमें से लगभग 120 स्टार्टअप यूनिकॉर्न बन चुके हैं। यूनिकॉर्न का मतलब है उनकी जो नेटवर्थ है वो 1 बिलियन US dollar के बराबर है। तो अब आप समझ सकते हैं कि मोदी जी के आते ही जो स्टार्टअप इतने अच्छे गए हैं। जब स्टार्टअप इतने अच्छे गए हैं, अब मान लीजिए मैंने एक प्रोडक्ट मंगाया है स्किपी नाम का, वो 2019 में स्टार्टअप हुआ था उसका, तो अब सोचिए वो यूनिकॉर्न बन चुका है, वो 1 बिलियन से ऊपर की उसकी नेटवर्थ है। तो अगर वो स्टार्टअप बन चुका है, वो बना रहा है कोई चीज़, तो वो तो रोजगार दे ही रहा है, वो रॉ मटेरियल ले रहा है, वो लोग बना रहे हैं, उनको रोजगार मिल रहा है। रोजगार है, लेकिन जो काम करना चाहता है उसी के लिए रोजगार है। और आप कहेंगे गरीबी है देश में, तो भैया आदमी के हाथ में 70,000 का मोबाइल है, गरीबी तो नहीं है। आज गरीब से गरीब आदमी के पास 15,000 का मोबाइल है, जो कुछ नहीं कर रहा उसके पास 15,000 का मोबाइल है, उसको उसके पास 650 का रिचार्ज मंथली करा ले रहा है।
रामशंकर कठेरिया युवाओं का दिल जीत पाए नहीं जीत पाए?
बिल्कुल जीत पाए सर जी।
आप बताइए क्या कहेंगे?
बिल्कुल, रामशंकर कठेरिया जी हमारे युवाओं का दिल जीत पाए हैं। और मैं भाजपा के लिए बस एक ही बात कहना चाहूँगा कि जो राम मंदिर का अयोध्या में बना है उसके लिए मैं एक ही बात कहना चाहूँगा कि राम हमारे दिल में है, राम हमारे दिल में थे और राम हमारे दिल में रहेंगे।
इस चुनाव माहौल क्या है?
इस चुनाव में माहौल बहुत ही अच्छा है और रामशंकर कठेरिया जी बहुत ही भारी बहुमत से जीत रहे हैं।
बताइए क्या है?
हर हर मोदी, घर घर मोदी।
अच्छा, क्या माहौल है इस बार?
हाँ, बढ़िया एकदम। और तो बाकी ये ढक्कन है।
अच्छा, कौन से टक्कर में कौन है?
हाँ, सब ढक्कन में मोदी अकेला है।
आप बताइए, नाम क्या है,
राजेश कुमार तिवारी।
क्या माहौल है 2024 में?
24 में मोदी के अलावा कोई आने के चांस नहीं है।
अच्छा, गठबंधन हो गया, सपा कांग्रेस तमाम पार्टियां हो गई हैं,
हो जाने तो उससे क्या मतलब है।
इंडिया अलायंस बता रहे बहुत मजबूती से लड़ रहा चुनाव।
वो तो रिजल्ट जब आ जाएगा तो आपको खुद पता पड़ जाएगा।
चाचा आप बताइए,
जहाँ गांठ है वहाँ गठबंधन किस बात का?
आप बताइए क्या नाम?
जहाँ गांठ है वहाँ गठबंधन किस बात का? सब चोरों की जमात है। घर घर मोदी, हर हर मोदी।
आप बताइए,
बीजेपी का सबसे अच्छा माहौल चल रहा है और रामशंकर कठेरिया यहाँ इटावा से जीतेंगे। और मैं तो सोचता हूँ कि इंडिया में कहीं भी ऐसी जगह नहीं है, एक आध जगह हो सकता है, बाकी सब जगह विजय होगी।
इटावा सीट पे क्या टक्कर है?
इटावा जीते 100%।
100%। आप बताइए, नाम क्या है?
हम लोग सभी बीजेपी के साथ हैं और रामशंकर कठेरिया जी के साथ हैं। यहाँ से बीजेपी 2 लाख मतों से जीत रही है।
क्या ऐसा काम किया बीजेपी ने आप लोग इतने सेटिस्फाई है?
यहाँ सभी गुंडागर्दी समाप्त है और विकास भी हो रहा है।
क्या मुद्दे इनको लेकर आप लोग वोट करने जाएंगे?
विकास का ही मुद्दा है मैम, विकास ही होना चाहिए यहाँ पे जी।
विकास के मुद्दे। नाम क्या है आपका?
नारायण दास है।
क्या लग रहा है माहौल क्या है इस बार?
माहौल बढ़िया है और बढ़िया रहेगा और बढ़िया ही आगे रहेगा। अभी तो 24 के चुनाव की क्या बात कर रहे हो, 34, 35, 40, 45 तक के चुनाव की बात करो। हाँ, मोदी ही रहेंगे। मोदी क्यों, गरीब जनता सारी पल गई, चौमासे में लिए पल पड़ती थी, अब कोई आता जाता नहीं है। किसान साले जो 50-50 कुंटल रहे थे वे मंडी में बेचे जाके, घर तो बिक नहीं रहा है। पहले तो ये लोग सब ले लेते थे, अब मोदी ही दे रहा है तो क्यों लेने आएंगे बताओ। बहुत अच्छा काम चल रहा है, वैसा ही चलता रहेगा।
2019 में सांसद बने रामशंकर कठेरिया, कितना काम किया, संतुष्ट आप लोग हैं?
उन्होंने बहुत संतुष्ट काम किए हैं और नवनिर्माण के कार्य किए हैं जो करना चाहिए।
लोकप्रिय नेता हैं वे, ऐसी बात नहीं है, और अच्छे काम करते जा रहे हो, कर रहे हैं। जो व्यक्ति किसी की सुनेगा वही उत्तर दे पाएगा।
इसमें माहौल क्या है इटावा सीट का?
इटावा सीट का अच्छा माहौल है और हमारी पार पट्टी से तो बहुत ही सारा अच्छा ही माहौल है।
नाम क्या है? नाम क्या है? नाम बताइए, क्या माहौल है इस बार?
प्रमोद कुमार। बढ़िया,
बढ़िया है। कौन टक्कर में है इटावा सीट पे?
कोई टक्कर नहीं।
कोई टक्कर नहीं। आप बताइए।
अभी तक जितने भी सांसद इटावा ज़िले में आए हैं, कोई भी अपना नेतृत्व संसद में कभी नहीं रख पाया, लेकिन हमारे जब से यही सांसद आए इन्होंने हमेशा इटावा और पूरे क्षेत्र की आवाज़ को उठाया है। अब जैसे देखिए बड़ी बड़ी योजना पचनदा में उतना कितनी आवाज़ उनने संसद में उठाई है। यहाँ पर आपने देखा हो कि आधी आबादी लाइन के उस पार रहती थी, तो वहाँ के लिए आज तक 4 बार मुख्यमंत्री रहे अखिलेश यादव, लेकिन एक पुल नहीं बनवा पाए। उन्होंने पुल बनवाने का काम किया और लगभग 80% उस पुल का काम पूरा हो चुका है, जो कुछ दिन बाद जनता के लिए खोल दिया जाएगा। अब आप मानिए कि इटावा में जो है, कहते हैं कि अखिलेश यादव ने विकास किया, अगर उनने इटावा में कोई विकास नहीं किया, विकास किया है तो अपने पैतृक गांव केवल सैफई में। यहाँ पर अगर असली विकास और असली आखिरी पायदान व्यक्ति तक अगर किसी ने योजनाएं पहुंचाई हैं तो केवल मोदी जी ने पहुंचाई हैं। आप चाहे गांव में देख लीजिए, इटावा जिले में लगभग 3,33,500 के करीब शौचालय बनवाए हैं, जो लगभग 400 करोड़ के ऊपर धनराशि मिली है इटावा जिले को। 1040 करोड़ के ऊपर करीब आयुष्मान भारत योजना में उन्होंने पैसा दिया है, जिससे गरीब लोगों का इलाज हो चुका है। आप देखिए कि आज इटावा ज़िले में कोई ऐसा गांव नहीं है जहां लाइट ना पहुंची हो, जहां नए तार ना खिंचे हों, ट्रांसफार्मर ना बदले हो। पहले गांव में ये हालात होती थी समाजवादी पार्टी में कि 5-5 दिन तक ट्रांसफार्मर नहीं बदले जाते थे, गांव के लोग चंदा करते थे, उसके बाद जब वो धरना देते थे फीडर पे जाके, तब जाके कहीं ट्रांसफार्मर बदला जाता है। आज आप कोई गाँव में जाइए, 3 से 5 घंटे में उनका ट्रांसफार्मर बदल जाता है, कहीं कोई समझ। अब घर घर
सपा कांग्रेस छोटे मोटे दल एक हो गए, नाम दे दिया इंडिया अलायंस, और बड़ा हाथ पे पटक रहे हैं इस बार, क्या लग रहा है?
कोई हाथ पैर कितना भी पटक ले, इससे पहले बहुत बड़ा गठबंधन बसपा सपा का था, जो उससे बड़ा हो नहीं सकता। जब वो दोनों अलग हैं तो लगभग हमारे ख्याल से 3 लाख के करीब वोटों से सांसद जी जीतेंगे। यहाँ से कोई टक्कर किसी में नहीं है। यहाँ पर।
बताइए क्या नाम?
मेरा नाम मृत्युंजय चौधरी। आज जैसे कि आप देख रहे हैं, इटावा ही नहीं अब तो पूरे देश में, प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में माहौल है और इटावा की जनता ने भी ये ठान लिया है कि 13 तारीख को आगामी मतदान वाले दिन पे भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी रामशंकर कठेरिया जी को विजयी बनाएंगे, क्योंकि जो विकास कार्य इटावा ही नहीं पूरे देश में हुए, इटावा में जैसे भी हमारे बड़े भाई ने बताया रामनगर फाटक का, आप इटावा की रोडें देखें, ये सब नई नई बन रही हैं। इतने भी विकास कार्य हुए हैं, ये सब आज जो इस जिले में हो पा रहे हैं वो भारतीय जनता पार्टी की ही वजह से हो पा रहे हैं, उन विधायकों के कारण, सांसद जी के कारण, इन्हीं कारण आज ये भारतीय जनता पार्टी विकास कर पा रही है। पहले की सरकारों में विकास कार्य होते थे तो उनके गाँव में होते थे, इस बार ऐसी सरकार हम लोगों को मिली है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में ही हर जगह हर तरफ विकास का रोड।
सपा ने जितेंद्र दोहरे को उतारा है इस चुनाव में, कहाँ देख रहा है?
जबकि आप खुद ही देख लें कि एक ब्लॉक प्रमुख को उन्होंने सांसद प्रत्याशी बना दिया, ये उनकी खुद दिख रही है कि उनके पास प्रत्याशी नहीं, वो तो यहाँ पर ऐसी सीट है, वरना ये तो अपनी परिवार को टिकट दे देते। यहाँ पर ऐसी सीट ना होती, उनके घर में अगर 80 लोग पैदा हो जाएं तो वो तो पूरे यूपी में अपने ही परिवार को 80 सीटें दे दें।
इसको जनता जवाब कह देगी।
जनता उनको मुंह तोड़ जवाब देगी। ये तो दिखेगा 13 तारीख को जब भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में लोग मतदान करेंगे तो उनको खूब मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। वो एक भी सीट यहाँ जीतने लायक नहीं है।
13 को वोटिंग होगी, क्या कहेंगे? बताइए, आप बताइए,
भारतीय जनता पार्टी को विजयी होना है।
बताइए नाम क्या है?
धर्मेंद्र त्रिपाठी शुभ नाम है हमारा। और चुनाव का माहौल बहुत अच्छा है और संपूर्ण भारत में 400 पार होंगी सीटें और उत्तर प्रदेश में क्लीन स्वीप करेगी भारतीय जनता पार्टी।
चुनाव आ गया, क्या माहौल है?
80 की 80 सीटें विजेता होंगे, जीतेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं। और बहुत ही राष्ट्र को नई दिशा देने के लिए जनता में जबरदस्त उत्साह और जनमानस में उत्साह, उमंग और नई तरंग है।
इटावा सीट के लिए क्या कहेंगे? इटावा सीट
इटावा सीट पर ऐतिहासिक जीत होगी। मैं समझता हूं 1 लाख से ऊपर इटावा की संसदीय क्षेत्र से जीत होके जाएगी। और रामशंकर कठेरिया माननीय हमारे यहाँ सदर, यहाँ से लोकसभा प्रत्याशी और ऐतिहासिक जीत के साथ 1 लाख मतों से विजयी होंगे।
तो raftaar media की टीम इटावा लोकसभा सीट पर पहुंची थी। इटावा के पक्के वहाँ पर मौजूद हैं। तमाम लोगों से जानने का प्रयास किया कि इस बार चुनावी माहौल क्या है। तो आने वाले 4 जून को साफ हो पाएगा कि इटावा की जनता किस तरह राजनीति करेगी और किसको अपना सांसद चुनकर यहाँ पर संसद में भेजेगी। raftaar media के लिए इंजीनियर शरद तिवारी।